हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Kb electrical maintenance channel पर। दोस्तों, आज जो हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं उसमें हम जानेंगे कि जो Solar plant होता है उसमें जो PCU लगे हुए होते हैं, तो उस PCU में अगर हमें कोई अरेंजमेंट करना हो तो हम वो उसको कैसे कर सकते हैं। अभी ऐसा ही अरेंजमेंट हमको इसमें करना है। क्या है, जो हमारी Control supply है 24 वोल्ट और 5 वोल्ट और 15 वोल्ट की जो सप्लाई है उसमें हमें जो MCB है वो सबकी अलग अलग MCB लगानी है। अभी क्या है, वो जो Control supply है उसकी MCB एक ही है, तो इसको हमें अलग अलग करना है। तो आज इस वीडियो में हम वही अरेंजमेंट करेंगे और आपको बताएंगे इसको कैसे किया जाता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि हम जो Solar plant और इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं।
देखिए दोस्तों, यह हमारा PCU पैनल है जिसमें हमें MCB को लगाना है, MCB का अरेंजमेंट करना है Control supply के लिए। ये हमारी MCB है, वायर है और हमारे टूल्स हैं जो जो हमें यहाँ पर उपयोग करना है। देखिए दोस्तों, ये हमारा जो पैनल है, यहाँ पर जो खाली स्पेस दिखाई दे रहा है हमारा टाइमर के पास, यहाँ पर हमें MCB लगानी है। और दोस्तों, ये लाल पीले काले जो कनेक्टर टाइप दिखाई दे रहे हैं इसको टीबी बोला जाता है। और दोस्तों, ये है हमारी सप्लाई, जहाँ से हमें 24 वोल्ट, 15 वोल्ट और माइनस पंद्रह वोल्ट और प्लस फाइव वोल्ट की सप्लाई लेके हमें क्या करना है, MCB में देनी है। तो हम क्या करेंगे, इसकी सप्लाई जो है अभी हमारी टीवी में आ रही है, ये चारों टीवी लगी हुई हैं इसमें आ रही है। तो हमें क्या करना है, इससे पहले MCB को लगाना है और उसके बाद जो MCB के बाद हमें सप्लाई जो है टीवी में देनी है। तो देखिए दोस्तों, हमने पहले जो टीवी में सप्लाई आ रही थी वहाँ से हमारी सप्लाई से, तो उसको वायर को हमने टीवी से निकाल लिया है। और हमें क्या करना है, इन वायरों में हमें अपनी पहले MCB लगानी है, उसके बाद जो MCB से जो आउटपुट जाएगी वो हमारी वो टीवीओ में आएगी। तो देखिए दोस्तों, पहले हमें क्या है, वायर की आवश्यकता पड़ेगी, जो हमारी MCB से आउटपुट जाएगी वो हमारी टीवी में जाएगी। तो वहाँ के लिए हमें वायर को लेना है, जहाँ जहाँ जितना वायर लगेगा हमने उनको टुकड़ों में काट लिया है। अब हमें उनको लग भी करना होगा जिससे कनेक्शन अच्छे से हो जाए। ये हमारा पिन टाइप लग है और हमने वायर को उतना छील लिया है जितना हमारे लग के अंदर चला जाए, ज़्यादा बाहर ना निकला रहे। तो अब हम जो क्रम्पिंग टूल की सहायता से इसको लग को क्रिम्प करेंगे और जो क्रिम्प है वो अच्छे से करेंगे जिससे हमारा जो लग है वो निकले ना। तो क्रम्पिंग टूल में जो हमारे पॉइंट रहता है कि ये कितने एम एम का पॉइंट है और वहीं जितने एम एम का हमारा लग होता है उस पॉइंट पे रख के हम उसको प्रेस कर देते हैं, जिससे हमारा ये लग हो जाता है, क्रिम्प हो जाता है। तो दोस्तों, इसी प्रकार हम सभी वायरों को, जो चारों वायर हैं उसमें लग कर लेंगे। हमें लग एक ही साइड करना है क्योंकि दूसरी साइड जो हमारे टीवीओ में है ये वाले जो लग हैं वो वहाँ पर उसमें नहीं लग रहे हैं, इसीलिए हम उसको वायर को छील के लगाएंगे।
और जो लग है वो हमारे MCB में कस देंगे, टाइट कर देंगे। देखिए दोस्तों, हमने चारों वायरों पर लग कर लिया है और हमने क्या किया है, इसमें फेरूल भी लगा लिया है। फेरूल हमारे पास अवेलेबल नहीं थी तो हमने क्या किया, जो पेपर होते हैं उस पर लिख के और सेलो टेप होता है उससे लपेट दिया है, जिससे हमें पता चल जाए कि ये सप्लाई हमारी कौन सी है और कहाँ से आ रही है। फेरूल लगाना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है पैनल में, तो वो हमने लगा लिया है। हमने फेरूल को दोनों साइड लगाया हुआ है और दूसरी साइड हमने लग नहीं लगाया है, क्योंकि वो जो लग है वो हमारा थोड़ा मोटा है, जो कि हमारे टीवी में कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसको वायर को छील के ही अभी टाइट कर देंगे। इसके बाद जब हमारे पास पतला वाला लग आ जाएगा तो हम उसको इसमें लगा के क्रिम करके उसमें लगा देंगे। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमारी MCB है सभी को जो हमने लग किए थे एक वो सभी वायर को हम सभी MCB में, जो चारों MCB है उसमें कनेक्ट कर लेंगे, क्योंकि वहाँ पर स्पेस कम है, वहाँ पर हम MCB को लगा के फिर कनेक्ट नहीं कर सकते। क्योंकि दोस्तों इसमें हमें बहुत सावधानी से काम करना पड़ रहा है। जो हमारे सामने जो बस बार दिखाई दे रही है, डीसी बस बार, उसमें अभी भी सप्लाई आ रही है। उसमें करीब हमारी 800 साढ़े आठ सौ वोल्ट डीसी वोल्टेज आते हैं, तो उसको हमें बहुत सावधानी से देख के काम करना है। दोस्तों ये जो हमारी डीसी सप्लाई आती है वो हमारे जो सोलर की प्लेटें लगी हुई होती हैं, सोलर मॉड्यूल लगे हुए होते हैं, वहाँ से सप्लाई आती है। तो हमने इसको डिस्कनेक्ट इसलिए नहीं किया क्योंकि जो हमारी सोलर प्लेटें हैं उसके लिए हमारी नौ एस एम बी यूज़ हुई हैं इस पैनल के लिए। तो हमें क्या है, वो नौ एस एम बी ओ को बंद करना पड़ता तब इसकी सप्लाई जो है वो डिस्कनेक्ट होती। लेकिन हमें अच्छे से मालूम है कि जो हमारी कौन सी बस बार में सप्लाई आ रही है, कौन सी में नहीं आ रही है, तो हम उसको अच्छे से सावधानी से काम कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर कोई भी दोस्त हमारे इस तरह पैनल में कोई भी वायरिंग करते हैं या काम करते हैं तो वो सबसे पहले दोनों सप्लाई, जो हमारी कंट्रोल की सप्लाई होती है और जो पावर की सप्लाई होती है, उसको ऑफ़ कर लें। कभी भी आप इस तरह की गलती ना करें जब तक आपको उसकी प्रॉपर नॉलेज नहीं है। तो चलिए दोस्तों, जो हमारे चारों MCB हैं उसको हम कनेक्ट कर लेते हैं। जो हमारी सप्लाई यूनिट से जो चारों वायर आ रहे हैं हमारे चारों वोल्ट के, 24 वोल्ट, 5 वोल्ट और 15 वोल्ट और माइनस पंद्रह वोल्ट के, तो सबको एस एम बी में जो MCB है हमारी उसमें कनेक्ट कर लेते हैं। और उसके बाद जो है हम पैनल में MCB को अच्छे से फिक्स कर देते हैं। उसके बाद जो है हमारे जो आउटपुट सप्लाई बचेगी MCB की, तो ये चारों वायर जो हैं वो हमारे आउटपुट वायर हैं MCB के। अब ये जो चारों वायर हैं उसको हमें जो हमारी चारों टीवी लगी हुई हैं उसमें कनेक्ट करना है। तो जब कनेक्ट करते समय एक विशेष ध्यान रखें, जो हमारी टीवी लगी हुई है, जैसे हमारी टीवी 24 वोल्ट की है, तो जो वायर आ रहा है उसमें हमारा फेरूल लगा हुआ है, तो जो वायर है वो 24 वोल्ट का ही हमारे 24 वोल्ट की टीवी में कनेक्ट हो। ऐसा ना हो कि हमने 24 वोल्ट का वायर लगाना था और हमने 24 वोल्ट के टीवी में 15 वोल्ट का वायर लगा दिया है। इससे क्या होगा, जो हमारे पैनल में बहुत सारे कार्ड लगे हुए हैं तो वो सारे कार्ड ख़राब हो सकते हैं और हमारे पैनल में और भी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें, जो वायर जिस जगह का है, जिस टीवी में जाना है वो उसी में जाए।
तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर लें। और जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि हम Solar plant के मेंटेनेंस से रिलेटेड और इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस से रिलेटेड समय समय पर आपको वीडियो प्रोवाइड करते रहेंगे, जो आपके लिए बहुत काम आ सकती हैं। तो चलिए दोस्तों, जो हमारे चारों वायर हैं उनको हम चारों टीवीओं में अच्छे से कनेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों, जो हम वायर को टाइट करेंगे वो बहुत अच्छे से करेंगे, बिल्कुल भी लूज़ ना छोड़ें इसको। लूज़ होने से क्या होता है, स्पार्किंग होने से हमारी टीवी भी ख़राब हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारे वायर हैं वो चारों वायर हमारे कनेक्ट हो चुके हैं। सभी टीवी में जो हमारे जिस टीवी में वायर कनेक्ट होना था हमने उस टीवी में वायर को कनेक्ट कर दिया है। दोस्तों, हमने जो MCB है उसमें नीचे से इनपुट सप्लाई दी हुई है और जो ऊपर से है वो आउटपुट सप्लाई ली हुई है। जो हमारी आउटपुट सप्लाई है उसकी MCB की, वो हमारे जो टीवी हैं सब में टीवीओ में कनेक्ट है। तो देखिए दोस्तों, जिस प्रकार ये हमारे 24 वोल्ट की टीवी है और इसमें हमारा 24 वोल्ट का वायर कनेक्ट कर दिया है। और इसी प्रकार ये जो हमारी टीवी है ये हमारे प्लस फिफ्टीन वोल्ट की टीवी है, इसमें हमारा 15 वोल्ट का वायर कनेक्ट है। और इसी प्रकार जो हमारी काली वाली जो टीवी है उसमें हमने माइनस फिफ्टीन वोल्ट वाला वायर को कनेक्ट कर दिया है। और जो हमारी लाल वाली एम जो टीवी है वो हमारी प्लस फाइव वोल्ट की है, तो उसमें हमारा प्लस फाइव वोल्ट वाला वायर कनेक्ट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे केबल ट्रे के जो कवर हैं उनको अच्छे से लगा लेंगे। जौन सा कवर हमारा जिस जगह का था वहाँ पर लगा देंगे। इसको क्या होता है, इससे हमारे जो वायर हैं वो फैलती नहीं है और हमारे जो वायर हैं वो छिप भी जाते हैं। इसके बाद हम अच्छे से चेक कर लेंगे कि जो हमारे वायर हैं वो सही जगह कनेक्ट हुए हैं नहीं हुए हैं। और इसके बाद हम सब कुछ देखने के बाद फिर आप जो पैनल है उसको ऑन करके देखेंगे कि जो हमारा पैनल है अब ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा है, जो हमारे कनेक्शन है वो बिल्कुल सही है या नहीं है। तो चलिए दोस्तों, अब हम पैनल को ऑन करके देख लेते हैं। तो हमने क्या है, जो काम करते समय जो हमारा पैनल का इमरजेंसी पुश बटन होता है उसको प्रेस कर रखा था। तो अब हम क्या करेंगे, उस इमरजेंसी पुश बटन को रिलीज़ कर देंगे। तो ये हमने उसको रिलीज़ कर दिया है। और हम इसके बाद क्या करेंगे, जो हमारा पुश बटन होता है, रीसेट पुश बटन होता है, उसको प्रेस करेंगे और उसके बाद जो हमारा पैनल है वो स्टार्ट होगा। तो देखिए दोस्तों, ये हमने एक बार रिप्रेस कर दिया, रीसेट कर दिया है। अब जो हमें कुछ टाइम इंतज़ार करना होगा जब हमारा पैनल रन करेगा, क्योंकि जो हमारा पैनल है वो धीरे धीरे रन करता है, सभी प्रोसेस चलती हैं उसमें। तो सभी प्रोसेस के बाद ही जो हमारा पैनल है वो रनिंग कंडीशन में आता है। तो हमें थोड़ा सा और वेट करना होगा। तो देखिए दोस्तों, अब ये पैनल जो है वो हमारा रेडी कंडीशन में आ गया है। जो लाइट है हमारी ऑरेंज वाली लाइट चालू हो गई है। तो अब हमारा रेडी कंडीशन में आ गया है, सारे कॉन्टैक्टर लगेंगे अब, और उसके बाद ही जो हमारा पैनल है वो रनिंग कंडीशन में आएगा।
हमारा पैनल जब रनिंग कंडीशन में आ जाएगा तो जो हमारा ग्रीन इंडिकेटर लगा हुआ है उसमें हमारी सप्लाई आ जाएगी। तो देखिए दोस्तों, जो हमारा ग्रीन सिग्नल है वो ऑन हो गया है। तो अब हमारा जो पैनल है वो रनिंग कंडीशन में आ गया है और इसने जनरेशन को स्टार्ट कर दिया है।